सब्सक्राइब कीजिए हमारे Cci Education Nagra के यूट्यूब चैनल को और लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाइए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ ट्रिपल सी से रिलेटेड टॉप 25 क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, ट्रिपल सी की परीक्षाओं का दौर अब शुरू होने वाला है। जल्द ही आपकी परीक्षाएं जो है इस हफ्ते से शुरू होगी और अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं ट्रिपल सी की तो आपके लिए यह सभी वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा खास होंगे। दोस्तों, मैं आपके लिए कंटिन्यू कुछ वीडियोस लेकर के आऊँगा जो आपको इस जुलाई महीने में होने वाली ट्रिपल सी की परीक्षा में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आप पुराने वीडियोस को भी देख करके और अपनी जानकारी को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, मैं अभय पांडे Cci Education Nagra के इस डिजिटल क्लास में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग ट्रिपल सी के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में जानेंगे जो कि अलग-अलग वनडे एग्जामों में भी बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और ख़ास करके ट्रिपल सी में तो ये प्रश्न सभी जो हैं बहुत बार रिपीट हुए हैं। दोस्तों, वीडियो को अगर आप ध्यान से पूरा लास्ट तक देखेंगे तो हम आशा करते हैं कि आपको बड़े आराम से 50 प्लस क्वेश्चंस जो है वो तैयार हो जाएंगे और आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। तो चलिए हम चलते हैं अपने सबसे पहले प्रश्न के तरफ और देखते हैं हमारा पहला प्रश्न क्या है। दोस्तों, यहाँ पर पहला प्रश्न है, अल्ट्रावायलेट लाइट से किस मेमोरी का डाटा मिटाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, अल्ट्रावायलेट लाइट यानी पराबैंगनी किरण से किस मेमोरी का डाटा जो है वो मिटाया जाता है? ऑप्शन में आप देखिए दिया हुआ है EP ROM, double EP ROM, M ROM या फिर बायोस। दोस्तों, मैं कोशिश करूंगा कि लगभग सभी ऑप्शनों को भी डिस्क्राइब करूं ताकि इसके अलावा भी अगर आपको क्वेश्चन देखने को मिले या फिर आ, कुछ अलग तरीके का प्रश्न हो तो भी आप आसानी से कर सकें। तो सबसे पहले तो मैं इसका राइट आंसर आपको बता दूं कि अल्ट्रावायलेट लाइट से जो मेमोरी के डेटा मिटाए जाते हैं उसका नाम है ईपी रोम, जिसका पूरा नाम है erasable programmable read only memory, जबकि डबल ईपी रोम का पूरा नाम है electrical erasable programmable read only memory और एम रोम को हम मास्क रीड ओनली मेमोरी कहते हैं, जबकि बायोस को बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम कहा जाता है। दोस्तों, ये सभी के सभी जो चारों नाम हैं ये रोम मेमोरी का यानी कि रीड ओनली मेमोरी का पार्ट है, जिसमें ईपी रोम जो है इसके डेटा को हम अल्ट्रावायलेट लाइट से मिटाने का काम करते हैं। डबल ईपी रोम को हम इलेक्ट्रिकली भी इरेज कर लेते हैं और कोई भी निर्माता कंपनी अपने बारे में अपने कंपनी का लोगो एम रोम के अंतर्गत लगा के रखता है, जबकि बायोस जो होता है वो हमारे कंप्यूटर के सारे सेटअप को अपने अंदर स्टोर करता है। तो ये हमारा पहला प्रश्न रहा। आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों, यहाँ पर जो सेकंड प्रश्न है वह भी बहुत ही खास है और यह प्रश्न ट्रिपल सी में बहुत बार रिपीट हुआ है, तो इसे हम आप इसे स्टार समझ लीजिएगा, यानी कि बहुत ही स्पेशल क्वेश्चन है। प्रश्न देखिए दिया है, यूबंटू में डिफॉल्ट थीम का नाम क्या है? जी हाँ दोस्तों, यूबंटू ओएस के अंतर्गत जो डिफॉल्ट थीम है उसका नाम क्या है? ऑप्शन में देखिए दिया है option A ambience, option B radiance, option C classic या ऑप्शन डी स्पेशल। तो दोस्तों आपको बता दें कि यूबंटू ओएस जो है एक तरह का ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें डिफॉल्ट जो थीम है उसका नाम है एम्बियंस, यानी ऑप्शन ए जो है वो यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। एक बात आपको और बता दें कि यूबंटू के अंदर कुल दो थीम आपको मिलते हैं जिसमें एम्बियंस और रेडियंस, यही दो नाम आपको थीम के तौर पे मिलते हैं, जिसमें डिफॉल्ट में एम्बियंस होता है और दूसरा जो इसका थीम होता है वह रेडियंस के नाम से जाना जाता है, जबकि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको क्लासिक नाम का थीम मिल जाता है। आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है वह भी बहुत ही खास है। यूबंटू ओएस विंडो में मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज बटन कहाँ दिखाई देता है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि यूबंटू ओएस के विंडो में मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और ये क्लोज बटन विंडो में कहाँ शो होता है? लेफ्ट, बॉटम, टॉप या फिर राइट। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लेफ्ट। जी हाँ दोस्तों, यूबंटू ओएस के अंतर्गत जो मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज बटन होते हैं वो मेन्यू बार पर यानी सबसे ऊपर लेफ्ट में शो होते हैं। आपको बता दें जल्दी से यूबंटू के विंडो का परिचय, तो ऊपर में यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल पट्टी होती है जो मेन्यू बार कहलाता है, जिसके लेफ्ट साइड में आपको मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, क्लोज बटन मिलते हैं, जबकि लेफ्ट साइड में आपको एक वर्टिकल पट्टी मिलती है जो कि यूबंटू ओएस में लॉन्चर के नाम से जाना जाता है। आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर जो है वह बहुत ही खास है। देखिए यहाँ पे लिखा है यूबंटू ओएस में शटडाउन का ऑप्शन आपको कहाँ प्रदर्शित होता है। जी हाँ दोस्तों, यूबंटू ओएस अगर आप चला रहे हैं और अपने कंप्यूटर को बंद करना चाहते हैं तो शटडाउन का ऑप्शन आपको कहाँ मिला, कहाँ दिखाई देगा? तो ऑप्शन में देखिए यहाँ पे दिया हुआ है नेटवर्क इंडिकेटर, साउंड इंडिकेटर, इसके अलावा सेशन इंडिकेटर और डेस्कटॉप इंडिकेटर। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर जो शटडाउन का ऑप्शन है वो आपको मिल जाता है सेशन इंडिकेटर के अंतर्गत। तो यहाँ पर ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। इसके अलावा आपको बता दें तो log in, log off, restart, shut down इत्यादि जितने भी इस टाइप के ऑप्शन आपको दिखाई देते हैं वो सब के सब जो है आपको यूबंटू ओएस के सेशन इंडिकेटर पर दिखाई देता है, जो कि सेटिंग के आइकन के जैसा आपको आइकन बना हुआ मिल जाता है। आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो राइटर से रिलेटेड है। राइटर में डिफॉल्ट फाइल का क्या नाम है? जी हाँ दोस्तों, राइटर में डिफॉल्ट फाइल का नाम यहाँ पे पूछा गया है। देखिए ऑप्शन ए दिया है Untitled dash one, untitled space one, doc space one या डॉक डैश वन। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर राइटर के अंतर्गत जो डिफॉल्ट फाइल होता है उसका नाम है अनटाइटल स्पेस वन। तो दोस्तों ऑप्शन बी जो है वह बिल्कुल सही हो जाएगा। एक बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, अनटाइटल के बीच में कोई भी सिंबल नहीं होता है, तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा, आप कंफ्यूज मत होइएगा। जबकि अगर हम एम एस वर्ड की बात करें तो वहां पर डॉक्यूमेंट वन या डॉक वन लिखा हुआ आपको मिल जाता है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स यहां पर जो है दिया हुआ है, राइटर में डिफॉल्ट मार्जिन का मेजरमेंट क्या होता है। जी हाँ दोस्तों, मार्जिन जो होता है राइटर के अंतर्गत, जिसे हम हाशिया कहते हैं, जो कि चार होते हैं, उनका मेजरमेंट क्या होता है। तो दोस्तों आपको यहां पर देखिए पीटी यानी पॉइंट्स, इंच, सेंटीमीटर या फिर मीटर। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर यहां पर ऑप्शन सी हो जाएगा, सेंटीमीटर। जी हाँ दोस्तों, मार्जिन का जो मेजरमेंट होता है वो सेंटीमीटर में होता है। और मार्जिन के बारे में आपको बताएं तो ये चार प्रकार का होता है, जिसे हम लेफ्ट, राइट, टॉप और बॉटम के नाम से जानते हैं। आगे चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन जो यहाँ पे दिया है वो है राइटर से रिलेटेड। राइटर में लाइन स्पेसिंग डिफॉल्ट कितना होता है। जी हाँ दोस्तों, ये डिफॉल्ट क्वेश्चन पूछा गया है, यानी कि कंप्यूटर में राइटर के अंतर्गत इसकी डिफॉल्ट लाइन स्पेसिंग क्या होती है। तो ऑप्शन में देखिए one, one point one five, one point five या फिर टू। तो आपको बता दें यहां पर क्वेश्चन सेवन का राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए यानी वन। तो यहां पे आप इस बात को ध्यान रखिएगा कि डिफॉल्ट जो लाइन स्पेसिंग होती है वो वन होती है, जबकि अगर ये राइटर के बजाय एमएस वर्ड में यह क्वेश्चन पूछा जाता कि एमएस वर्ड में लाइन स्पेसिंग डिफॉल्ट कितनी होती है, तो ऑप्शन बी यानी 1.15 जो है वो सही हो जाता। लेकिन यहाँ पे लिब्रे ऑफिस राइटर की बात हो रही है, इस वजह से यहाँ पे लाइन स्पेसिंग जो हो जाएगा वह वन सही हो जाएगा। इसके अलावा आपको बता दें कि राइटर में 1.5 और 2 ये दोनों भी लाइन स्पेसिंग होती है, लेकिन ये डिफॉल्ट नहीं होता है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट। दोस्तों यहाँ पर यह भी प्रश्न राइटर से ही है। राइटर में मेल मर्ज विजार्ड ऑप्शन किस मेन्यू में पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर यहाँ पे मेन्यू की बात हो रही है, अगर आपने मेन्यू देखा होगा और उनके ऑप्शंस को थोड़ा ध्यान दिया होगा तो बहुत आसानी के साथ ये प्रश्न का आप राइट आंसर कर सकते हैं। तो राइटर में मेल मर्ज विजार्ड ऑप्शन किस मेन्यू में होता है, तो यहां पर राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी इंसर्ट फॉर्म टूल्स और स्टाइल के अंतर्गत यहां पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा टूल्स मेन्यू। और आपको बता दें कि मेल मर्ज विजार्ड ऑप्शन जो है वो मेलिंग के लिए यानी एक साथ कई लोगों को पत्र भेजने के लिए इसका यूज किया जाता है। आप चाहे तो इन्वेलप वगैरह भी डिजाइन यहां पर कर सकते हैं। आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन के तरफ, और ये प्रश्न जो है वो कैल्क से रिलेटेड है और ये प्रश्न कई बार ट्रिपल सी के एग्जाम में रिलेट किया गया है और इनको रिपीट भी किया गया है। कैल्क में अंतिम सेल का नाम क्या है? जी हाँ दोस्तों, यहां पर लास्ट सेल का नाम पूछा गया है।
ऑप्शन में आप देखिए दिया है ए एम जे दस अड़तालीस पाँच सौ छिहत्तर, एक्स एफ डी दस अड़तालीस पाँच सौ छिहत्तर या एक्स एफ डी सोलह तीन सौ चौरासी या ए एम जे सोलह तीन सौ चौरासी। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए एम जे दस अड़तालीस पाँच सौ छिहत्तर। दोस्तों ये जो है सबसे अंतिम सेल का नाम कैल्क में होता है। आपको कुछ कैल्क से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है यहाँ पर हम आपको बता देते हैं। कैल्क में रो और कॉलम से मिल करके जो बॉक्स क्रिएट होता है उसे हम सेल कहते हैं, और जितने भी कॉलम के नाम होते हैं वो सभी अल्फाबेट से प्रदर्शित होते हैं, जबकि रो के नाम आपको डिजिट से शो होते हैं। सबसे अंतिम रो का नाम दस अड़तालीस पाँच सौ छिहत्तर है, जबकि सबसे लास्ट सेल का नाम ए एम जे यानी कॉलम का नाम ए एम जे होता है, जिसे हम 1024 भी कहते हैं। यानी कि अगर आपसे यह प्रश्न पूछा जाए कि ए एम जे कितने नंबर्स पे आता है तो यहाँ पे 1024 जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, और यहाँ पर दोनों का मिला जुला जो रूप होगा वही अंतिम सेल का नाम हो जाएगा। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 10। यह भी प्रश्न कैल्क से ही रिलेटेड है। कैल्क में सेल एड्रेस कितने प्रकार का होता है? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सेल एड्रेस की बात हो रही है, कितने प्रकार का होता है। ऑप्शन में 2, 3, 4 और 5 दिया हुआ है। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी, 3 टाइप्स का। दोस्तों आपको बता दें कि कैल्क या फिर एक्सेल के अंतर्गत आपको सेल एड्रेस जो होता है वो 3 प्रकार का मिल जाता है। जल्दी से इनको हम डिफाइन करते हैं। तो यहाँ पर जो तीनों सेल एड्रेस होते हैं उसमें एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस यानी एब्सोल्यूट सेल एड्रेस, इसके अलावा हम यहाँ पे कह सकते हैं रिलेटिव सेल एड्रेस, और तीसरा जो होता है वो मिक्स्ड सेल एड्रेस होता है। तो ये तीन प्रकार के सेल एड्रेस जो है आपको वहाँ पर मिल जाते हैं। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 11। दोस्तों यहाँ पर यह प्रश्न जो है दिया गया है, कैल्क में एक या एक से अधिक चुने गए सेल को क्या कहते हैं? यहाँ दोस्तों अगर यह एक या एक से अधिक सेलों को हमने सेलेक्ट कर रखा है तो उसे क्या कहेंगे? ऑप्शन ए है merge cell, split cell, cell reference या फिर सेल रेंज। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि सारे ऑप्शन जो है वो थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पर इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सेल रेंज। जी हाँ दोस्तों, जहां से जहां तक हम सेल को सेलेक्ट करते हैं वह सेल रेंज कहलाता है। और एक और खास बात बता दें, कैल्क हो या फिर कोई भी स्प्रेडशीट एप्लीकेशन प्रोग्राम हो, उसमें जब हम सेल रेंज देते हैं तो फर्स्ट सेल और लास्ट सेल के एड्रेस के बीच में एक कॉलन का साइन आ जाता है। आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 12 पे, जो कि बहुत ही खास है। जी हाँ दोस्तों, ये प्रश्न है कैल्क में एंकर ऑप्शन के अंतर्गत कितने ऑप्शन आते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये प्रश्न रिपीट किया गया था, यानी पूछा गया हुआ ट्रिपल सी में ये प्रश्न है कि एंकर ऑप्शन के अंतर्गत आपको और कितने ऑप्शन दिखाई देते हैं, यानी कौन सा ऑप्शन उसके अंदर आता है। तो ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है to cell, to page, resize with cell या फिर ऑल ऑफ the above. तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा option D, all of the above. दोस्तों एक बात आपको बता दें कि अक्सर करके मैक्सिमम जगहों पर जहां ऑल ऑफ the above या उपर्युक्त सभी ऐसा कुछ प्रश्न में आपको दिखता है तो ज़्यादातर जो है वह प्रश्न सही ऑल ऑफ एबव होता है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। हालांकि सभी कंडीशन में ऑल ऑफ एबव सही नहीं होता है, लेकिन ज़्यादातर जगहों पर देखा गया है कि ऑल ऑफ एबव जो है वह सही होता है। तो अगर आप उस बारे में बहुत अच्छे से नहीं जानते हैं तो आप ऑल ऑफ एबव के साथ जा सकते हैं। आगे चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। कैल्क के सेल में अगर कर्सर ब्लिंक कराना चाहते हैं, यानी कैल्क के सेल में कर्सर ब्लिंक कराने के लिए किस की का हम यूज करेंगे, किस की को हम प्रेस करेंगे तो कैल्क के सेल में कर्सर ब्लिंक करने लगेगा। आप देखिए यहां पर बटन्स के बारे में दिया गया है, F2 button या इंसर्ट बटन, F10 button या फिर F12 button. तो आपको बता दें यहां राइट आंसर होगा ऑप्शन ए F2 button. जी हाँ दोस्तों, F2 rename का शॉर्टकट होता है और यहां पर कैल्क के अंदर सेल में अगर कर्सर ब्रिंग कराना हो तो भी आप F2 shortcut का यूज कर सकते हैं। आगे चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 14 पे, जो कि इंप्रेस से है। जी हाँ दोस्तों, इंप्रेस का विंडो डिफॉल्ट किन किन भागों में बटा होता है। जी हाँ दोस्तों, इंप्रेस का जो विंडो है वो डिफॉल्ट कितने भागों में बटा होता है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए है slide pane, option B work space, option C side bar और ऑल ऑफ the above. तो दोस्तों यहां पर भी right answer all of the above हो जाएगा। साइड बार जो है वह आपको लिब्रे ऑफिस में एक अलग से दाहिनी तरफ में पट्टी मिल जाती है जिसको कि साइड बार के नाम से जाना जाता है। तो इसको भी आप याद रखिएगा कि इंप्रेस या इंप्रेस या कैल्क या फिर राइटर के अंदर अगर यह प्रश्न पूछा जाए कि राइट साइड में विंडो के कौन सी पट्टी दिखाई देती है तो राइट आंसर वहां पर साइड बार हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 के तरफ और यह प्रश्न है इंप्रेस से रिलेटेड। इंप्रेस में लेआउट की संख्या कितनी होती है? जी हाँ दोस्तों, लेआउट की संख्या कितनी होती है यह प्रश्न पूछा गया है। ऑप्शन ए है 9, 12, 16 या फिर 20। तो दोस्तों बता दें यहां पर राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी 16। दोस्तों एक और बात बताएं कि अगर यह इंप्रेस के अलावा पावर पॉइंट में यह प्रश्न पूछा गया होता कि पावर पॉइंट में लेआउट की कितनी संख्या होती है तो वहां पर राइट आंसर 9 हो जाता, जबकि इंप्रेस के अंतर्गत आपको लेआउट्स की संख्या कुल 16 मिलती है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 16। दोस्तों यहां पर प्रश्न है इंप्रेस में डुप्लीकेट का शॉर्टकट की क्या है। जी हां दोस्तों, अगर आप डुप्लीकेट करना चाहते हैं तो कौन सा शॉर्टकट बटन आप यूज करेंगे। ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है control D, shift plus F three, alt D या कंट्रोल अल्ट डी। तो दोस्तों आपको बता दें कि इस प्रश्न का राइट आंसर होगा शिफ्ट के साथ F3। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इंप्रेस के अंतर्गत डुप्लीकेट करना चाहते हैं तो शिफ्ट के साथ F3 आपको शॉर्टकट यूज करना होगा। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 17।
दोस्तों यह प्रश्न जो है बहुत ही खास है, यह प्रश्न कई बार रिपीट किया गया है जिसे आप बहुत ध्यान से याद रखिएगा। इनर एंड आउटर कंडक्टर किस केबल में होता है? जी हाँ दोस्तों, कौन से केबल में इनर कंडक्टर और आउटर कंडक्टर होता है? तो ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है coaxial cable, twisted pair cable, fibre optic cable या फिर इथरनेट केबल। तो दोस्तों आपको बता दें कि क्वेश्चन नंबर 17 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए कोआक्सियल केबल। जी हाँ दोस्तों, कोआक्सियल केबल जो होता है इसमें इनर और आउटर कंडक्टर होते हैं और इसकी स्पीड जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। दोस्तों अक्सर करके लैन के अंतर्गत यानी लोकल एरिया नेटवर्क के अंतर्गत कोआक्सियल केबल का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसकी स्पीड जो है वो लगभग 100 एमबीपीएस आपको बहुत ही आसानी के साथ मिल जाती है। आगे चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ, क्वेश्चन नंबर 18। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है निम्न में पब्लिक नेटवर्क नहीं है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर नहीं शब्द जो है वो थोड़ा सा प्रश्न को अट्रैक्टिव कर रहा है, तो आपको बताना है कि निम्न में पब्लिक नेटवर्क कौन सा नहीं है। ऑप्शन ए है पीएसटीएन, ऑप्शन डी है बी है यहाँ पर पीएसडीएन, ऑप्शन सी है वीएन या फिर ऑप्शन डी है वीएनएस। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा वीएन, यानी वीएन नाम का कोई पब्लिक नेटवर्क नहीं होता, जबकि पीएसटीएन यानी पब्लिक स्विच टेलीफोन नेटवर्क यह होता है, पब्लिक स्विच डाटा नेटवर्क यह भी होता है, वैल्यू एडेड नेटवर्क सर्विस यह भी आपको प्राइवेट नेटवर्क के सॉरी पब्लिक नेटवर्क के अंतर्गत मिल जाता है, जबकि वीएन जो है ऐसा कोई नेटवर्क आपको यहां पर नहीं मिलता है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ, क्वेश्चन नंबर 19। दोस्तों यह प्रश्न है नेटवर्क टोपोलॉजी में कौन सा टोपोलॉजी दो अलग-अलग टोपोलॉजी का कॉम्बिनेशन होता है? जी हाँ दोस्तों, कौन सा टोपोलॉजी दो अलग-अलग टोपोलॉजियों का कॉम्बिनेशन होता है? ऑप्शन देखिए यहाँ पे दिया है रिंग, ट्री, मेश या फिर स्टार। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर हो जाएगा ट्री। जी हाँ दोस्तों, ट्री जो होता है ये बस और स्टार का कॉम्बिनेशन होता है। तो दोस्तों यह जो है यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि ट्री जो है यह बिल्कुल ही राइट आंसर है, यह बस का और स्टार का कॉम्बिनेशन होता है। अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 20 के तरफ, जो कि बहुत ही खास है। जी हाँ दोस्तों, ये प्रश्न तो कई बार अलग-अलग प्रतियोगी परीक्षाओं में अब तक पूछे जा चुके हैं। एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जनक कौन है? जी हाँ दोस्तों, एआई को किसने तैयार किया है इसके बारे में पूछा गया है। ऑप्शन में देखिए दिया है John Koum, John McCarthy, John Ma या जेफ बेजोस। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जॉन मैकार्थी। जी हाँ दोस्तों, जॉन मैकार्थी जो है वो एआई के जनक माने जाते हैं। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि ये वीडियो जो है आपको अच्छा लग रहा होगा और इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक करेंगे। दोस्तों, इस तरह के बहुत सारे प्रश्न जो है हमारे चैनल पर ऑलरेडी पहले से मौजूद है। आप चाहें तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में लाइनर क्वेश्चंस और ट्रिपल सी एमसीक्यू लाइनर जो है आप आसानी से देख सकते हैं और अपनी जानकारी को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, जुलाई महीने में जो परीक्षाएं हो रही हैं, इन परीक्षाओं में ये सभी वीडियो जो है आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21, किसी वेबसाइट का सबसे पहला पेज किस नाम से जाना जाता है? जी हाँ दोस्तों, जब भी हम कोई वेबसाइट ओपन करते हैं तो जो उसका सबसे पहला पेज होता है उसे किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है main page, starting page, home page या फिर स्टैटिक पेज। तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वह होगा ऑप्शन सी, होम पेज। जी हाँ दोस्तों, जब भी हम कोई वेबसाइट ओपन करते हैं तो वह वेबसाइट जो है होम पेज के नाम से जाना जाता है, जो उसका सबसे पहला पेज ओपन होता है। एक और बात बताएं वेबसाइट से संबंधित, तो कोई भी वेबसाइट जो है वो एचटीटीपी के प्रोटोकॉल से शुरू होता हुआ आपको दिखाई देता है और जो एचटीटीपीएस प्रोटोकॉल से आपको दिखेगा वह वेबसाइट जो है वो सिक्योर वेबसाइट मानी जाती है। जबकि वेब पेज की बात करें तो वेब पेज जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्टैटिक वेब पेज और दूसरा होता है डायनामिक वेब पेज। तो दोस्तों यहाँ पर स्टैटिक वेब पेज और डायनामिक वेब पेज यह वेब पेज के दो अलग-अलग प्रकार हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। और दोस्तों यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है यूटीएस की शुरुआत कब हुई थी। दोस्तों यूटीएस का पूरा नाम यहाँ पर अनरिजर्व टिकटिंग सिस्टम है, यानी अनारक्षित जो टिकट है उनको रिजर्व करने की सुविधा कब शुरू की गई है? जनवरी 2018, जनवरी 2019, जनवरी 2020 या फिर जनवरी 2017। तो राइट आंसर यहां पर हो जाएगा ऑप्शन बी, जनवरी 2019। जी हाँ दोस्तों, जनवरी 2019 में आपको यहाँ पर मिल जाता है अनरिजर्व टिकट करने की सुविधा और यह जो है जनवरी 2019 से यह सुविधा जो है भारत का रेल मंत्रालय शुरू कर चुका है। आगे चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 23 जो कि बहुत ही ज़्यादा खास है। जी हाँ दोस्तों, आईपी एड्रेस में अधिकतम संख्या का मान कितना होता है? जी हाँ दोस्तों, आईपी एड्रेस यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस जो होता है इसमें संख्या का मान कितना होता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 255, यानी ऑप्शन सी जो है वह बिल्कुल ही सही होगा। आईपी एड्रेस के अंतर्गत 255 कैरेक्टर की 255 डिजिट्स का आईपी एड्रेस आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर जो है कुल टोटल अधिकतम संख्या का मान जो होता है वो 255 होता है। आगे चलते हैं हम यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 24 के तरफ और यह भी प्रश्न बहुत अच्छा है, बैदू क्या है? जी हाँ दोस्तों, बैदू जो है ये क्या है? ऑप्शन में देखिए दिया है वेबसाइट है, वेब ब्राउजर है, सर्च इंजन है या फिर ऑल ऑफ the above.
तो दोस्तों यहाँ पर बैदू जो है वह सर्च इंजन है, तो ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर होगा। दोस्तों आपको बता दें कि दुनिया में चाइना के अंतर्गत यह सर्च इंजन सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। यह चाइनीज़ सर्च इंजन है जो कि बैदू के नाम से जाना जाता है। जबकि दुनिया की अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा दुनिया में प्रयोग किया जाने वाला सर्च इंजन जो है वह गूगल है। आगे चलते हैं हम अपने इस वीडियो के सबसे अंतिम प्रश्न पे, जिसका क्वेश्चन नंबर है 25। मेल मर्ज यानी मेल बॉक्स से ईमेल लाने के लिए उपयोग किया जाने वाला एक सिंपल प्रोटोकॉल कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, मेल बॉक्स से ईमेल लाने के लिए कौन सा सिंपल प्रोटोकॉल हमारे द्वारा प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है यहाँ पे S M T P, P O P three, I M A P या फिर नॉन ऑफ दीज. तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी POP3, यानी post office protocol third version जो उसका है, यह जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि ऑप्शन ए में SMTP दिया है जो कि यहाँ पर सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल के नाम से जाना जाएगा, और IMAP जो है यह जो है आपको, आपको मेल के अंतर्गत यह प्रोटोकॉल नहीं मिलता है। तो दोस्तों हम आशा करते हैं कि ये सभी के सभी प्रश्न जो है आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगे होंगे, और यह अगर प्रश्न आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिएगा ताकि इस तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो हम आपके लिए लाते रहें। मिलते हैं अपने कुछ खास वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद।